हेलो गाइस, आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए Green vegetable pulao की रेसिपी लेकर आए हैं। यदि आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ उसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए हम अपनी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चटनी की तैयारी करते हैं। एक मिक्सर ग्राइंडर में हम धनिया लेंगे, दो हरी मिर्च और सात आठ लहसुन की कलियाँ डालेंगे। थोड़ा सा इसमें हमने छाछ डाला है। अब इसका हम एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। हमारी चटनी बनकर तैयार है। इसमें हम ऊपर से थोड़ा सा नमक मिक्स करेंगे। अब हम पुलाव बनाते हैं। एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच ऑयल लेंगे। जब हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें एक तेज पत्ता, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और एक चम्मच जीरा डालेंगे। जब हमारा जीरा चटकने लगेगा तब हमने ये दो कटे हुए लंबे स्लाइस में प्याज लिए हैं, इसको भी हम भूनेंगे। ये आधा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट है, इसको भी डालकर हम अच्छे से भून लेते हैं। अब हम इसमें कुछ सब्जियां ऐड करेंगे। ये एक छोटे-छोटे टुकड़ों में कटी हुई गाजर है, एक कप मटर। सभी सब्जियों को एक-एक मिनट के लिए हम भूनेंगे। एक कप बीन्स, इसको भी एक मिनट के लिए भूनते हैं। ये एक कप शिमला मिर्च है, इसको भी हम भून लेते हैं। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। एक चम्मच धनिया, एक चम्मच लाल मिर्च पिसी हुई, एक चम्मच गरम मसाला और ये एक चम्मच हमने नमक डाला है। नमक आप स्वाद अनुसार डालिए। सब्जियों में नमक को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। अब जो हमने हरी चटनी तैयार की थी उसको भी हम सब्जियों में मिला लेते हैं।
अब हम इसे ढककर सब्जियों के थोड़े नरम हो जाने तक पकाएँगे। दस मिनट बाद हम ढक्कन उठा के चेक करते हैं। ये दो कप चावल है जिसे हमने धुल लिया था और आधे घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया था। चावलों को हम सब्जियों में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इतना पानी डालेंगे कि हमारा चावल अच्छे से डूब जाए। ढककर 20 मिनट के लिए इसे हम पकाएँगे। जब तक हमारा चावल पक रहा है तब तक हम रायते की तैयारी शुरू कर लेते हैं। ये आधा लीटर छाछ है, इसमें हम कुछ सूखे मसाले मिलाएँगे। एक चम्मच धनिया, एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच गरम मसाला और आधी ही चम्मच भुना जीरा है। ये बूंदी है जिसे हमने पाँच मिनट पहले पानी में भिगो कर रख दिया था। इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल कर बूंदी को हम इसमें डाल, मट्ठे में डाल देंगे और नमक स्वाद अनुसार आप मिलाइए। एक चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लीजिए सब चीज़ों को। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल दीजिए। हमारा रायता बनकर बिल्कुल तैयार है। गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा भुना जीरा ऊपर डाल दीजिए। इधर हम अपने पुलाव को चेक करते हैं। 20 मिनट बाद हमारा पुलाव बनकर बिल्कुल तैयार है। ये देखिए, हमारे चावल बिल्कुल खिले खिले बने हैं। अब हम इसे सर्व करते हैं। हमने इसे बूंदी रायते के साथ सर्व किया है। आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। Thank you.